पंजाब में अगले साल के शुरुवात में होने वाले विधान सभा चुनाव के लिए राजनीतिक सरगर्मी तेज है इस बीच बीते रोज पंजाब में चुनावों को लेकर सी वोटर सरवे जारी हुआ है और सरवे का दावा बेहद चौखाने वाला है सरवे में आम आदमी पार्टी को 36% वोट मिलने वाले हैं कॉंग्रेस को 32% अकाली दल को 22% बीजेपी को 4% और अन्य को 6% वोट मिलने का दावा किया गया है सीटों के लिहाद से सरवे का दावा है कि आम आदमी पार्टी इस चुनाव में सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभर सकती है आपको ये मालूम हो कि फिलहाल आप पंजाब में मुख्य विपक्षी पार्टी है अब सर्वे का दावा है कि आम आदमी पार्टी पंजाब में सरकार भी बना सकती है पंजाब विधान सभा की 117 सीटे हैं आपको 49-55 सीटे मिल सकती है कॉंग्रेस को 49-47 सीटे SAD को 17-25 BJP और N को 0-1 सीट तक मिल सकती है पंजाब में सरकार बनाने के लिए किसी भी दल या गड़ बंधन को 69 सीटों की जरूरत होती है इस सर्वे के मुताबिक कॉंग्रेस, अकाली दल और आम आदमी पार्टी एक तीनों ही बले दल के तौर पर उभरेंगे वही किसान आंदूलन से BJP को बड़ा नुकसान पहुच सकता है झाली एक तीनों ही पार्टी एक तीनों ही जरूरत है